इस गूट इवनिंग वेल्कम तो माई यूटूब चैनल आप लोग कैसे हैं आई होप आई थेंक आप लोग बहुत अच्छे होंगे बाहर बहुत सर्दी पढ़ रहे है जबरदस सर्दी पढ़ रहे हैं इतनी ज्यादा सर्दी पढ़ रहे है कि मैं कुट्कुला गया हूं आय यह जाए फिर मैंने सोच घ्रम ही खुद बनाता हूं जाए स्पेसल तरीके की चाय है जो आपके साथ शेयर करूंगा इस एक चूले में आख जलाने जा रहा हूं और चाय भी इस पर बनाओंगा देखता हूं कैसे बनती है चाहिए यह मेरा बेटा पर्व है पास में बैटा हुआ है जो बहुत ही खुरापती है बहुत सेटान है यह आज मैं इसी पर चाय बनाओंगा आज अच्छे से जल जाए फिर उसके बाद प्लांग करता हूं कैसे अच्छे जब आप जलने लगेंगे तभी प्लांगा अब मैं बताने वाला हूं कि मैं इस घड़े में इस मटके में चाय बनाओंगा मटके वाली चाय अब मैं घड़े को इस पर रखता हूं और गरम को रखता हूं अब अब रख दो अब रख दो अब रख दो यहां पर कि मैं अध्रब डालने जा दो इसको घड़के डालेंगे तो बहुत अच्छा आएगा चीनी डालेंगे हैं इसमें जैसा कि आप लम से जानते हैं अब खौला आने के लिगाएगा इसके बाद हम चाय पत्ती दाते हैं चाय बन चुकी है बटके वाली चाय बहुत ही अच्छी है देखते हैं कैसे बनी है रिपीटे बताएंगे दोस्तों आप लोग भी बीजिए यह आपके लिए बनाईए चाहे ट्राइगी जिए कैसे बनी है चाहे बहुत बहुत इच्छी बनी है चाहे बैरी गुट वाव कि मेरे बैटा दूद पीते हुए बटल में चाहे वह भी पीघा है उसमें भी चाहे ठोड़ी से मिला दी है और चाहे पीघा है वो अल्की सी चाहे मिलाई है बहुत अच्छी बनी हुई है जब अदस्त स्वाब बहुत अचारा गर्मी एकदम लगने लगी है सर्दी भाग गई है आग भी जल रही है अभी इस पर हम लोग रोटी पकाएंगे पहली बार यहां पर रोटी बनाएंगे देखिए काला पढ़ गया इसी दिले से चुले जल करते हैं ओकै गुड डाइट बाए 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 दोस्तों साओर हुआ अ झाल झाल